हेलो स्टुडेंट्स मैं योगंदर भादो सिंग अपने यूट्यूब चैनल गनित्पूर पे आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरा मिशन है तेरा तुझको अरपन इस मिशन के अंतरगत मैं हायर एजुकेशन मत्मेटिक्स के टेक्स्ट मिटिरियल्स पर वीडियोज बना करके अपने इस चैनल पे अपलोड करता हूँ और ये स्टुडेंट्स के लिए एक अपार्चुनिटी है फ्री आप कॉस्ट कोई फीस नहीं इस चैनल से आप जुड़िये औरों को भी जुड़िये जो ब्यस्टी कर रहा हूँ आपकी जनकारी में हूँ हर चैप्टर के लिए हम एक प्लेइलिस्ट बनाते हैं और फिर वीडियोवाईज आरटिकल्स को डिसकस करते चलते हैं एग्जाम्पिल्स आपके सामने दखते हैं एग्जाम्पिल्स सलेक्ट करने में हमारा 36 वर्सों का experience काम आता है इस तरीके से हम examples select करता है कि सारा course content cover हो जाए और examination point of view से भी वो examples महत्तिपुर्णू है हमारे इस channel पर दोखो हजारों videos है किसी एक video को खुजना बहुत मुस्किल काम है किसी chapter को खुजना मुस्किल काम है इस काम आप कोई तरीका बताते है माली जी आप rectilinear motion खुजना चाहते है rectilinear motion गनिजबू ये type करिए और फिर सर्च करिए तो ये chapter हमारे channel पर खुजना एगा कुछ भी आपको खुजना है माली जी थ्री dimensional geometry में स्फेयर्स खुजना है तो आप स्फेयर्स टाइब करिए और बगल में गनिजबू टाइब करिए फिर सर्च करिए तब आपको मिल जाएगा निव एजुकेशन पॉलसी 2020 के ताथ semester wise दि आप material खुजना चाहते हैं तो आप BSC फर्स समस्टर गनिजबू टाइब करिए BSC फर्स समस्टर गनिजबू टाइब करिए एक वीडियो खुलेगा उस वीडियो में फर्स समस्टर की सारा material सारा syllabus रहेगा और उस syllabus के support में कौन कौन सी playlist आपको देखनी है उसकी सूची दी रहेगे उस सूची आपका अगर पर लिखलो फिर एक खोच-खोच के दिखते रहो ऐसे ही है सब dynamics of particles mechanics का एक ब्रांच है उस ब्रांच का ये chapter है motion of particles of varying mass mass vary करे motion के साथ mass vary करे mass घटे या mass बढ़े जैसे कस्मीर में snowfall है मकान का जो च्छते रूफ टिन का होता है और ढलवा होता है slint उस पे मोटी सी बर्फ जम गई है अब वो जब पिखले की तो motion में आ जाएगी और साथी साथ बर्फ पिखलता जाएगा mass भी बहर ही करेगा एक तो यह example हो गया दूसरा example है माली जाड़े का सीजन है बड़ा ही condensed fog है एक particle rain drop गिर रहा है और जब गिर रहा है motion हो रहा है rain drop है drop है तो particle है और humidity के कारण condensation के कारण उसमें नमी add होगी drop में तो उसमें mass gain होगा ऐसा ही है कोई plane जा रहा है उसमें से एक आदमी कूद पड़ा mass change होगी है तो particle का हम motion देखेंगे body का नहीं particle का motion जिसमे mass vary करें सबसे पहला काम हम लोग equation of motion निकालेंगे equation of motion तो rest से हम start करें ताकि initially velocity 0, time 0, t 0 ठीक ना particle का motion हम rest से start करेंगे और किसी time t पर मालो velocity v है mass m है और time t प्लस delta t पर velocity v प्लस delta v है mass m प्लस delta m delta m mass जो बढ़ा है वो mass की कैसे बढ़ेगा कोई चीज एड़ होगा ना particle का जो mass था उसमें कुछ एड़ होगा तब delta mass delta m mass एड़ होगा अब delta m mass जो एड़ होगा particle के mass m में उसकी दो सर्थ है delta m mass खुद velocity से चल रहा है और फिर एड़ होगा चिपक गया mass m particle के साथ और या तो mass m ने delta m mass जो एक्वाइर किया और रेस्ट से एक्वाइर किया जैसे रेंड़ राफ है कुहरे में जब नीचे गिर रहा है तो जो condensation के कारण रेंड़ राफ mass गेन करेगा जिससे गेन करेगा वो मुसम में नहीं है वो particle stir है और एक यह है कि मालीजे पार्टिकल मूब कर रहा है mass m का पार्टिकल मूब कर रहा है delta m mass भी मूब कर रहा है जो इससे अकिच्छे पग गया है delta t time के बाद तो यह दो इस्तितियां होती है शुरू करते है let m be the mass small m be the mass and small v the velocity of a moving particle of a moving particle at time t let v plus delta v be the velocity of the particle at time t plus delta t ठीक यह जनरल सी बात्चीत हो गई अब हम mass increment की बात करने जा रहे है let there be an increment let there be an increment में जेकि में तिम काव में प्रेकर ज कम जिलो इन तिमें और T and let this mass and let this mass be moving with velocity capital V. V be moving with velocity capital V. M mass, jis delta M mass को acquire करेगा, वो delta M mass खुद velocity V से move कर रहा है. और delta T time के बाद तो चिपक गया है M से. M, M plus delta M हो गया. Then the increment in momentum, then the increment in momentum of the particle in time delta T is small M, M into V momentum होता है, increment in momentum हो निकालना है. पहले M था, फिर delta M भी जोड़ गया. Change कैसे निकालेंगे, देखो. M into V plus delta V हो गया, minus M into V था. तो यह तो M के हिसाब से हो गया, जो M mass का particle move कर रहा है. फिर delta M भी move कर रहा है. Delta M की initial velocity थी capital V. लेकिन delta T time के बाद, जैसे यह mass M है, यह move कर रहा है. यह move कर रहा है. Delta T time interval के बाद, इसमें एक mass add हो जा रहा है. कौन सा mass? Delta M. यह जो है, इसमें add हो जा रहा है. तो delta T time के बाद, mass हो गया M plus delta M. M का यह हिसाब रहा है, और delta M का हिसाब इसे लिखो. डेल्टा M, जब delta M mass, M mass से add, add joined होगा, जूड जाएगा, तो उसका भी वह हो जाएगा. जैसे, मालो, V velocity से एक plane जा रहा है, V dash velocity से, कोई और चीज, move कर रही है, तो जब वह चीज plane से सड़ जाएगी, तो उसका भी velocity वह हो जाएगा, जो plane का है. तो delta T time के बाद, जो velocity हो गई, V plus delta V, minus, जो थी delta M की, वो थी capital V, इसमें वी वी कैंसिल हो गया, और कुल मिल आगया आगया, M delta V plus V delta M, V delta M minus capital V delta M, neglecting, the small quantity, delta M into delta V, या इसमें इसमें इसमें, यह वाला, इसको neglect कर वी आगया, दो बहुत ही चोटी चोटी quantities का multiplication, बहुत चोटा हो जाता है, equals to, देखो यह दोनों मिलके हो जाएगा, डिल्टा आफ एम वी हो जाएगा गने देखो एम डिल्टा वी प्लस वी डिल्टा एम माइनस केपिटल वी डिल्टा एम नमबर वाल तो मुझे विश्वास है कि आपको अभी तक की बाते समझ में आये होगे यह स्टेप थोड़ा इंपोर्टन यहां समल के लिखना इसलिए आपको बहुत समझाया है और अब आगे की अत्रा बहुत अनलीटिकल है निटिकल है अब रेट आप चेंज अब मोमेंटम अब रेट की बात कर रहा है तो चेंज इन मोमेंटम अपान चेंज इन टाइम रेट हो गया रेट आप चेंज अब मोमेंटम फोर्स होता है रेट आफ रेट आफ रेट आफ चेंज अब मोमेंटम बराबर डेल्टा mv upon delta t minus capital v delta m by delta t taking the limit या एक step ओर बढ़ालो implies that rate of change of momentum को capital P लिखे दो equals to delta of mv upon delta t minus capital v delta m by delta t kama where capital P is the force गती के कारण जो बलुत पर्ण होता है taking the limit delta t tends to zero limit ले ले लेंगे तो t time per spontaneous हम जो भी data हमको चाहिए वो निकल आएगा taking the limit as delta t tends to zero we have capital P equals to d by dt of mv minus capital v dm by dt यह यह equation of motion this is the equation of motion जो शुरू में आपको हम बोले थे कि यह जो capital V है delta m mass this velocity से चल रहा था initially वो अगर zero हो जाए है यहनी mass का जो increment हम फ्राम रेस्ट एक्वायर करें if star बना के note लगा लो if capital V equal to zero then the equation of motion will be P equal to V zero कर देंगे तो पहला term बचेगा बस d by dt of mv यह है newton's second law of motion newton's second law of motion अब आईए example उटाते है आईए आईए आईएर आई आईए आईएर चरल लोается a spherical raindrop वर्षा की बूंद raindrop of liquid falling freely in a vapor falling freely in a vapor वेपर वेपर मने वास्प जानते ही है acquires प्राप्ट कर लीता है a c q u i r e s acquires mass by condensation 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 मने वास्पी करण संघनन वास्पी करण वाइपर वास्पी करण समझ रहना वाइपर का माहौल है medium वास्प के माहौल में एक रेंडराप freely falling freely under gravity और वास्पी करण से वो मास्प में गेन कर रहा है तो जहां से गेन कर रहा है वो motion में नहीं है वो medium इस ते रहे condensation at a constant rate at a constant rate at a constant rate c rate of gaining rate of acquiring mass is constant rate of acquiring mass is constant t time में कितना mass acquire कर लेगा ct यह इसका मतलब question पूरा किया जाहा हूर अब पहरा कराप बदल के लिए show that the velocity after falling from rest show that the velocity after falling from rest in time t after falling from rest याने कि यह यह जो प्रोसेस है वो रस्ट से चूरू हो है initially raindrop was at rest and event t is 0, velocity v is 0 initial condition, कम आएवा falling from rest in time t is in time t is 1 by 2 gt 1 plus capital M upon m plus ct where capital M is the initial mass where capital M is the initial mass of the drop rain drop drop सर्फ लिखने, बात इस पस्ट है तो question लिखते लिखते क्या क्या चीज़ें सामने आ गई एक तो यह है कि article में जो delta M के initial velocity capital V थी, वो इसमें नहीं है mass जो acquire कर रहा है, rain drop वो condensation से कर रहा है from rest कर रहा है mass जहां से ले रहा है, वो rest में है, तो capital V 0 हो गया तो इतना लिख दिया जाए पहले, यहीं शुरूख किया जाए और दोखो क्या निकालना है, velocity और time time t पर कितनी velocity, यानि कि equation of motion ही तो निकालना है the equation of motion the equation of motion of particle of varying mass is अभी जो निकालना है अभी तो अभी तो अभी तो of mv minus capital V dm by dt नमबर एक अब इसमें पहली बात तो यह कहेंगे कि v 0 है, दूसरी बात हम small m निकालेंगे ठीक है, नहीं? capital V मालूम है small m हम निकालने बस और capital P की बात हम करेंगे तीन चीजों की बात इसमें करनी है capital P force small m small m क्या चीज है mass of the particle mass में केतना गेन हुवा total mass और capital V एक एक करेंगे चलो करें, पहली बाद, 2 असी,ivamente since केकी रहन पूर रेंड ड युलो open बाद, करेंगे है això, फारावण हुध करेंगे पर दिए करेंगे गे बाद, पर खेंगे पर जो हीडिवा, Q ठीक पहली बात तो यह रही अब एम क्या चीज है गिवन देट the rate of gaining mass the rate of gaining mass by condensation is C by condensation is small C or thought gain in mass at time t that is gain in mass at time t is C into t is C into t full step thus small m बराबर होगा initial mass यह लिखा हुआ है initial mass प्लस कितना gain हुआ ct ठीक एंड सो पी भी ही लिख लो capital P बराबर small m into g यानि capital M plus ct multiplied by g इस equation में small m हो गया P हो गया और capital V capital V की भी चार्चा कर लो since the mass is picked up since the mass is picked up from rest therefore capital V equal to zero तो तीन डेटा आपके पास हो गया इस सब को number one में रखिए putting m equal to capital M plus ct P equal to capital M plus ct multiplied by g and capital V equal to zero in one we get capital M plus ct multiplied by g equals to d by dt of mv capital M plus ct multiplied by g record बंद और V zero हो गया अब इसको आप integrate कर लो क्योंकि आपको क्या निकलना है V निकलना है और आपको क्या दिया हुआ है derivative of V to integrate करेंगा तो भी आजाएगा integrating we get integrating we get capital M plus ct whole square into g upon 1, 2 और t का coefficient c है तुस्य भागदांगे integral मन equals to capital M plus ct multiplied by V plus lambda number 1 डाले थे नहाँ 2 where lambda is constant of integration where lambda is constant of integration जिसकी value निकालने के लिए इस equation पर हम initial condition impose करेंगे initially v equal to 0 at t equal to 0 इन्हें impose करना है 2 पर applying these conditions to 2 we have v 0 रखेंगे तो दाहिने तरफ कुछ बच्चे कोने शिर्फ lambda रहेगे lambda is equal to इदर बाही तरफ t 0 कर दिया capital M square g upon 2 c putting it into we get capital M plus c t whole square into g upon 2 c equals to capital M plus c t multiplied by v plus capital M square g upon 2 c हो गया यह result निकालना है लेकिन इसको अगर होता कि जिस वेलासिटी के लिए एक्स्प्रेसन निकालो तो निकालो तो निकालो तुम यही छोड़वा देते हैं लेकिन कोश्चन का उसमे इसमें लिकाइ शोड़वाइं लेकिन की इसमें लेकिन स्प्रेसन तु Creator यह होगे अधैटी वाये कालो निकालो निकालो है एछकोड़ इसको इसकों on 2C LCM हो गया 2C ऊपर हो गया capital M plus CT whole square minus capital M square this whole multiplied by G चलेगा implies that V equals to dividing line उपर देखो यहां whole square खोलोगे न तो M square cancel हो जाएगा क्या क्या बचेगा C square T square plus 2 capital M CT upon 2C into capital M plus CT उपर ने जा C cancel हो रहा है cancel करिये CT square plus 2 capital M T upon twice of capital M plus CT into G into G कहीं था छोट रहा है इंको लग रहा है कहां छोट रहा है बताओ कहां छोट रहा है यह into G अच्छनक रिजल्ट याद आगया हमें G कहां छोट रहा है into G 1 upon 2 G T था साइध रिजल्ट में नीच्छे से 2 हटा लिए उपर से G T हटा लिए यानि G तो हई है इसमें से T और निकाल लिए तो क्या क्या बचा C T प्लस 2 केपिटल M आगया अपान M प्लस C T इससे बाग दो कर तो रिजल्ट आजागे देखो एससे सेट कर लो 1 upon 2 G T ब्रेकेट में capital M plus C T और plus capital M हो गया 2 M upon capital M plus C T final step लिख रहा है इसलिए मैं आप साइड भी उतार लो V equal to 1 by 2 G T ब्रेकेट में 1 इससे दिवाइड कर दिया 1 plus capital M upon capital M plus C T टाइम T पर velocity के लिए एक्स्प्रेशन गया विच गिप्स विच गिप्स या ऐसे लिख दो विच इस एक्स्प्रेशन विच इस एक्स्प्रेशन for the velocity for the velocity of rain drop at time T वीडियो को लाइक कर दें बेल आइकान प्रेस कर दें क्योंकि इस प्लेश्ट में अभी और वीडियो पलेंगे चैनल सब्सक्राइब कर दें यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है लाइक करने के स्थिती में तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने हैं अगले वीडियो में सिर्फ हमें प्राबलम्स यानि एक्जाम्पिल्स ही एक्राने हैं इसमें और कोई बहुत थेरी है नहीं एक्जाम्पिल ही एक्जाम्पिल है तो अधिक सदिक हम इसमें एक्जाम्पिल्स आपको करा देंगे थेंक यू